तो welcome dosto, es video me hum janenge whatsapp mein mute notification ka matlab kya hota hai. तो फिर चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम ये जानते हैं व्हाट्सएप में आपको mute notification का ऑप्शन कहाँ पर दिखाई देगा। तो अपने मोबाइल में दोस्तों जब आप व्हाट्सएप ऐप ओपन करोगे और यहाँ पर से किसी के चैट पर क्लिक करोगे और यहाँ पर से थ्री डॉट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको mute notification का ऑप्शन दिखाई देगा। अब चलिए दोस्तों जानते हैं इस mute notification का मतलब क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, जब आपको कोई व्हाट्सएप पर मैसेज करता है तो उनकी जो नोटिफिकेशन है वो आपके मोबाइल के नोटिफिकेशन पैनल पर यहाँ पर आपको दिखाई देती है। उससे अगर आप बंद करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर से उनके नोटिफिकेशन को आप म्यूट कर सकते हो, यानी कि उनके नोटिफिकेशन को आप यहाँ पर से बंद कर सकते हो। यहाँ पर से आप टाइम को सिलेक्ट कर सकते हो, आपको कितने टाइम तक नोटिफिकेशन को बंद करना है, आठ घंटे के लिए करना है या फिर एक वीक के लिए करना है या फिर हमेशा के लिए करना है, ये आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हो। और इसे सेव करने के लिए यहाँ पर से ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर से ये सेव हो जाएगा और आप जिनके नोटिफिकेशन को म्यूट करोगे उनके मैसेज आपको व्हाट्सएप पर आएंगे, लेकिन दोस्तों उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आपके मोबाइल के नोटिफिकेशन पैनल पर नहीं आएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप अच्छी तरह से समझ चुके होंगे whatsapp mein mute notification ka matlab kya hota hai. तो वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।